Hey guys welcome to Target Sarkari Naukri. मैं हूं इरशाद अली, खंड शिक्षा अधिकारी और UPPCS एग्जाम की तैयारी के लिए अक्टूबर 2019 से लेकर के अप्रैल 2020 तक के करंट अफेयर्स की टेस्ट सीरीज नंबर आप पाँच देख रहे हैं, जिसमें आज हम डिस्कस करेंगे और कंप्लीट करेंगे अप्रैल 2020 के सभी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स को। वीडियो को प्लीज़ आप लाइक कर दीजिए। इससे पहले हमने चार टेस्ट सीरीज़ और की हैं करंट अफेयर्स की, उनको भी देख लीजिएगा। बहुत ही सेलेक्टिव और इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हम इनमें कवर करते चल रहे हैं, जो कि आपको बिल्कुल मिस नहीं करने हैं। वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। और आज का पहला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा। 30 अप्रैल 2020 को मणिपुर के काले चावल, जिसे हम चखाओ कहते हैं, और गोरखपुर की टेराकोटा विधि और कोवलपट्टी की कादलई मितई, इन तीनों को भौगोलिक संकेत, जिसे हम जीआई टैग बोलते हैं, ये प्रदान किए गए हैं। अब सवाल है, मणिपुर के काले चावल का रंग किस तत्व की उपस्थिति के कारण होता है? बहुत ही इंपॉर्टेंट है और अच्छा क्वेश्चन है। सबसे पहले जानेंगे जीआई टैग क्या होते हैं और क्यों प्रदान किए जाते हैं। जीआई टैग की फुल फॉर्म होती है ज्योग्राफिकल इंडिकेशन, और ज्योग्राफिकल इंडिकेशन टैग भारत के भौगोलिक क्षेत्र में उन उत्पादों को दिया जाता है, उन प्रोडक्ट्स को दिए जाते हैं जीआई टैग, जो भारत के किसी विशेष स्थान पर ही पाया जाता है, यानी विशेष भारत के किसी स्पेशल लोकेशंस पर ही अवेलेबल होता है, यानी पूरे इंडिया में नहीं मिलती हैं ये उत्पाद। इसमें जैसे काले रंग का चावल है ये मणिपुर का, और गोरखपुर की जो ये टेराकोटा विधि है, ये मूर्तिकला की बहुत पुरानी विधि है जो गोरखपुर में ही है। और ये कादलई मितई, कादलई मितई एक्चुअली गुड़ और मूंगफली से बनने वाली कैंडी का नाम है ये, जो कि तमिलनाडु में मिलती है। तो इन तीनों को जीआई टैग दिया गया है। ये वहाँ के भारत के आप कह सकते हैं कि स्पेसिफिक या एक स्पेशल या एक विशेष स्थानों पर ही ये प्रोडक्ट्स पाए जाते हैं, उन्हीं को जीआई टैग्स दिए जाते हैं। अब सवाल है कि मणिपुर का जो काले रंग का चावल है उसमें कौन सा ऐसा एलिमेंट होता है जिसकी वजह से मणिपुर का जो चावल है वो काले रंग का दिखाई देता है? तो इसका आंसर होगा anthocyanin agent. Option B, anthocyanin agent की उपस्थिति की वजह से मणिपुर में जो चावल होता है वो काले रंग का दिखाई देता है या काला रंग होता है उस चावल का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें। नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। अगला सवाल देखिए, सारे क्वेश्चन ही बहुत सेलेक्टिव लिए हैं हमने। 22 अप्रैल 2020 को उच्चतम न्यायालय यानी सुप्रीम कोर्ट ने किस राज्य में अनुसूचित जनजाति जो शेड्यूल्ड ट्राइब होते हैं, शेड्यूल्ड ट्राइब वाले एरियाज में जो एसटी को 100% आरक्षण को जो है असंवैधानिक घोषित किया है? बहुत अच्छा क्वेश्चन है। देखिए एस सीज और एस टीज पर जो क्वेश्चन आते हैं बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं करंट इवेंट्स में भी और स्टैटिक में भी। तो 22 अप्रैल को सुप्रीम कोर्ट ने एक डिसीजन लिया है, आंध्र प्रदेश राज्य में अनुसूचित जनजाति क्षेत्रों में जो एस टी है उनको पहले 100% रिजर्वेशन दिया जाता था, इसको असंवैधानिक बताया है। तो ये आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन बिल्कुल सही है। इसके न्याय इसमें जो है पांच जजों की एक संविधान पीठ बनाई गई थी, जिसमें न्यायमूर्ति कौन थे? अरुण मिश्रा। अरुण मिश्रा की अगुवाई में पांच जजों की संविधान पीठ ने आंध्र प्रदेश के जो राज्यपाल हैं उनके द्वारा एक सरकारी आदेश दिया गया था जिसमें अनुसूचित जनजाति वर्ग के जो शिक्षक हैं उनके लिए पूर्ण आरक्षित, पूर्ण, पूरी तरह से हंड्रेड परसेंट आरक्षण दिया हुआ था, जिसको इस पाँच जजों की पीठ ने गलत साबित किया है, रद्द किया है इस आदेश को। तो ये आंध्र प्रदेश से संबंधित है। अगले सवाल की तरफ चलेंगे। क्वेश्चन नेक्स्ट देखें। 18 अप्रैल 2020 को केंद्रीय संस्कृति मंत्री स्वतंत्र प्रभार, जिनका नाम है प्रहलाद सिंह पटेल, इन्होंने नई दिल्ली में अमूर्त सांस्कृतिक विरासत इसकी एक नेशनल लिस्ट जारी की है। इनमें से कितनी को जो है यूनेस्को द्वारा मानवता की, यूनेस्को द्वारा मानवता की अमूर्त सांस्कृतिक विरासत के रूप में मान्यता प्रदान की गई है। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, तो इसमें आप इस नंबर को ही आप याद रखेंगे। इसका आंसर होगा थर्टीन, ये नंबर ही आपसे पूछा जाएगा। ऑप्शन ए बिल्कुल सही आंसर। नेक्स्ट सवाल, क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखिए। सत्रह अप्रैल 2020 को केंद्रीय कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने किसान रथ मोबाइल ऐप लॉन्च की है। इस ऐप की टैगलाइन क्या है? अब आप समझ पा रहे हैं किसान रथ मोबाइल ऐप है तो ये किसानों से संबंधित है या उनकी समस्याओं के निवारण से संबंधित है। इसकी टैगलाइन है किसान का अपना वाहन। किसान का अपना वाहन याद रखेंगे। इस ऐप को लॉन्च करने का मकसद क्या है? तो ये ऐप जो है, जो कृषि यानी एग्रीकल्चर और बागवानी से, बागवानी के उत्पादन से जुड़े हुए जो किसान और व्यापारी हैं उनके लिए परिवहन की सुविधा या उनके लिए परिवहन की खोज करने में सुविधा प्रदान करती है ये मोबाइल ऐप। एक्चुअली जो किसान जैसे मंडी तक जाते हैं या फिर वेयर हाउसेस तक जाते हैं, उनके आने जाने के लिए जो वाहनों की सुविधा या उनकी जानकारी इस ऐप पर अवेलेबल है। तो इसका आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन। नेक्स्ट सवाल देखिए, एक और बेस्ट क्वेश्चन देखिए। सात अप्रैल को किस मुख्यमंत्री ने कोरोना वायरस कोविड नाइन्टीन का मुकाबला करने के लिए फाइव टी योजना की घोषणा की है? एक्चुअली सात अप्रैल 2020 को दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने, दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने कोरोना वायरस कोविड नाइन्टीन का मुकाबला करने के लिए फाइव टी योजना की घोषणा की है। अब ये फाइव टी का मतलब क्या है, ये एग्जाम में पूछ सकता है। फाइव टी मतलब ये टी लेटर है। अब इसमें पहले टी का मतलब होगा टेस्टिंग, पहले का ध्यान से सुनिएगा, पहले का टेस्टिंग, दूसरे का ट्रेसिंग, तीसरे का टीम वर्क, चौथे टी का मतलब है ट्रीटमेंट और पांचवे का है ट्रैकिंग। यानी फाइव टी योजना में ये पहला है परीक्षण जिसे हम टेस्टिंग बोलेंगे, दूसरा है ट्रेसिंग, तीसरा है टीम वर्क, चौथा है ट्रीटमेंट, पांचवा है ट्रैकिंग। ये फाइव टी योजना लॉन्च की है दिल्ली में, किससे संबंधित है? कोरोना वायरस से। तो परीक्षण कार्यक्रम के तहत, इसके तहत कोरोना संक्रमित जो हॉटस्पॉट एरिया हैं इसमें जो है एक लाख से ज़्यादा टेस्टिंग करने का इसमें एक तरीके से लक्ष्य रखा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलेंगे।
अगला क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आज के हमने शामिल किए हैं। 9 अप्रैल 2020 को कोविड 19 के प्रबंधन के लिए सरकार ने किस मंत्रालय के दीक्षा प्लेटफॉर्म पर इंटीग्रेटेड गवर्नमेंट ऑनलाइन प्रशिक्षण, जिसको आई आई गॉट लॉन्च किया गया है, ये किसने किया है, कौन सा मंत्रालय है ये? मानव संसाधन विकास मंत्रालय ने इसको लॉन्च किया है। ऑप्शन बी इसका सही आंसर है। एक्चुअली इस पोर्टल का उद्देश्य ये है जो कोविड नाइन्टीन महामारी से जो प्रभावी ढंग से निपटने के लिए जो लोग इसमें लगे हुए हैं, ठीक है, उनको सही रूप से प्रशिक्षण के लिए विशेष कार्यक्रम, जैसे प्रशिक्षण कार्यक्रम इसमें विशेष रूप से उन लोगों को दिया जाएगा जैसे चिकित्सक हैं, डॉक्टर्स हैं, नर्स हैं, है ना, अर्ध चिकित्सा कर्मचारी हैं, टेक्नीशियंस हैं, जो इस कोविड नाइन्टीन महामारी से निपटने के लिए जो भी हेल्प कर रहे हैं या जो भी इसमें शामिल हैं, उनके प्रशिक्षण के लिए बनाया गया है। Next question, question number next देखिए, 6 अप्रैल 2020 को 6 अप्रैल 2020 को केंद्रीय मंत्रिमंडल ने संसद अधिनियम संसद अधिनियम उन्नीस सौ चौवन के तहत जो सदस्य होते हैं, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट होते हैं, जो संसद के सदस्य होते हैं, उनके वेतन भत्ते और पेंशन में कटौती हेतु संशोधन के अध्यादेश को मंजूरी प्रदान की है। इस मंजूरी के तहत सभी सांसदों के यानी एमपीज़ के वेतन और पेंशन में एक वर्ष तक कितने परसेंट की कटौती की जाएगी? बहुत अच्छा क्वेश्चन है, क्वेश्चन आ सकता है आपके एग्जाम में। तो जो सांसद होते हैं, जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट होते हैं, इस अधिनियम के तहत सदस्यों के वेतन में कटौती में सरकार ने एक वर्ष तक लगभग तीस परसेंट, तो तीस परसेंट जो है उनका जो वेतन और पेंशन कटेगा एक साल तक। इससे जो है एक वर्ष तक आने वाले आठ हज़ार करोड़ रुपए की बचत होगी इतने पैसे कटने पर सांसदों के। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अगला सवाल देखें, 2 अप्रैल 2020 को केंद्र सरकार ने कोरोना वायरस के दृष्टिगत और इसे ट्रैक करने के लिए सार्वजनिक और निजी भागीदारी से विकसित एक मोबाइल ऐप आरोग्य सेतु की शुरुआत की है। कितनी भाषाओं में ये उपलब्ध है? इस ऐप को अभी पीछे कहा जा रहा था कि ये ऐप सेफ नहीं है, तो ये ऐप बनी हुई है पब्लिक और प्राइवेट पार्टनरशिप में बनी हुई ये ऐप है। और इस ऐप का इस्तेमाल आप जानते हैं, आपने बहुत शेयर किया है इस ऐप को अपने आसपास या अपने फ्रेंड्स को, जहां भी आपने इसको शेयर किया है, आप जान रहे हैं इस ऐप का इस्तेमाल क्या है। एक्चुअली इस ऐप को जब हम इस्तेमाल करते हैं, आपके आसपास वाले क्षेत्रों में नियरेस्ट में जो भी कोविड नाइन्टीन या कोरोना वायरस से संक्रमित जो भी केसेस हैं वो शो हो जाते हैं इस ऐप में। इस ऐप को कितनी भाषाओं में लॉन्च किया गया है? ये ग्यारह भाषाओं में उपलब्ध है ये ऐप, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलेंगे। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखिए, 27 अप्रैल 2020 को सिपरी, सिपरी का फुल फॉर्म आपसे पूछ सकता है, ध्यान रखिएगा, Stockholm, Stockholm International Peace Research Institute, Stockholm International Peace Research Institute के द्वारा विश्व सैन्य खर्च प्रवृत्ति रिपोर्ट 2019 जारी की गई है।
इसको बोलेंगे trends in world world military expenditure 2019 जो अलग अलग देशों की सेनाओं पर पैसा खर्च किया जाता है उसकी एक रिपोर्ट आई है। इस मामले में भारत को कौन सा स्थान दिया गया है, यानी भारत जो अपनी सेना पर पैसा खर्च करता है पूरे विश्व की सेनाओं में कौन से नंबर पर हम लोग आते हैं। तो देखिए, इस बहुत अच्छा क्वेश्चन है, आ सकता है। इस रिपोर्ट के अनुसार 2019 में जो विश्व सैन्य खर्च है उसमें, इसमें देखिए इसके अनुसार जो रैंकिंग दी गई है उसमें अमेरिका नंबर वन पर आता है। पहली सबसे ज़्यादा अमेरिका अपने देश की मिलिट्री पर खर्च करता है, दूसरे नंबर पर चाइना आता है, तीसरे नंबर पर हम आते हैं यानी भारत। तो अमेरिका 700 बिलियन डॉलर खर्च करता है अपनी सेना पर, चीन करता है दो सौ इकसठ बिलियन डॉलर, भारत करता है इकहत्तर बिलियन डॉलर। उसके बाद चौथे नंबर पर आता है रशिया का और पाँचवें नंबर पर सऊदी अरेबिया का। तो ये हैं आपको इनको याद रखने। तो भारत की पोजीशन आपके अकॉर्डिंग क्या हो गई, थर्ड पोजीशन इसका सही आंसर है। नेक्स्ट सवाल देखिए, चलिए क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखें। हाल ही में किस देश ने सफलतापूर्वक सैन्य उपग्रह नूर लॉन्च किया है? तो इसका आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन, ईरान ने लॉन्च, ईरान ने लॉन्च किया है नूर नाम का ये सैटेलाइट। अगला सवाल देखिए, अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखें। हाल ही में किस देश ने प्रस्तावित यूनेस्को की विश्व धरोहर समिति का चौवालीसवां सत्र स्थगित किया है? 29 जून से लेकर के 9 जुलाई के बीच में चीन के फूजो फुजियान, चीन का है फूजो फुजियान नाम का एक प्रांत है, वहाँ पर यूनेस्को की विश्व की यूनेस्को विश्व धरोहर समिति का चौवालीसवां सत्र होने वाला था जो कि पोस्टपोन कर दिया गया है। किसके कारण आप जानते हैं, कोविड नाइन्टीन की वजह से, इसके प्रभाव की वजह से इसको हटा दिया गया है। अब ये जो है इससे पहले का आपसे पूछ सकता है कि यूनेस्को की विश्व धरोहर समिति का तैंतालीसवां संस्करण ये कहाँ पर हुआ था? ये अजरबैजान में हुआ था, बाकू में। ठीक है, नेक्स्ट सवाल देखें, क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखिए। एक अप्रैल 2020 को संयुक्त राष्ट्र ने नवंबर 2020 में कहाँ पर प्रस्तावित कोप 26 के आयोजन को स्थगित करने का निर्णय लिया है? एक अप्रैल 2020 को संयुक्त राष्ट्र ने नवंबर 2020 में ग्लासगो, ग्लासगो कहाँ पर है? स्कॉटलैंड में प्रस्तावित था कोप 26। कोप 26 की फुल फॉर्म है conference of parties. Conference of parties 26 का आयोजन स्थगित कर दिया गया जो कि ग्लासगो स्कॉटलैंड में होने वाला था। ए ऑप्शन सही रहेगा। तो इसका आयोजन 2021 में अब किया जाएगा। इससे पहले पूछ सकता है आपको कोप 25 का आयोजन कहाँ किया गया था? 2019 में मैड्रिड में हुआ था। मैड्रिड मतलब स्पेन में हुआ था। नेक्स्ट सवाल देखें, इसका पीडीएफ आप हमारे टेलीग्राम चैनल से ले सकते हैं, टारगेट Sarkari Naukri के टेलीग्राम चैनल से। यहाँ से आप आंसर्स को कलेक्ट कर लीजिए, वहाँ से आपको क्वेश्चंस की पीडीएफ आपको अपलोड हो जाएगी शाम को। नेक्स्ट सवाल देखें, अप्रैल 2020 में केंद्रीय कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय द्वारा देश में वर्ष 2020-21 में रिकॉर्ड कितने करोड़ टन का अनाज उत्पादन होने का टारगेट रखा गया है? बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये। ऑप्शन ए इसका है उनतीस करोड़ तिरासी लाख। तो अप्रैल 2020 में केंद्रीय किसान कृषि और किसान कल्याण मंत्रालय के द्वारा जो मानसून की मानसून की एक तरीके से जो अभी हाल मौजूदा हालात हैं मानसून को देखते हुए वर्ष में जो 2020-21 में जो उत्पादन होने वाला है हमारे देश में अनाज का, उसका लक्ष्य इतना रखा गया उनतीस करोड़ तिरासी लाख टन। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलेंगे। अगर इसमें से भी आपसे पूछ ले गेहूँ के उत्पादन का कितना लक्ष्य रखा गया है, गेहूँ का और धान का भी अलग-अलग सेपरेटली पूछ सकता है। दस करोड़ दस करोड़ पैंसठ लाख टन जो है गेहूँ का उत्पादन का लक्ष्य रखा गया है 2020-21 में, और 11 करोड़ पिचहत्तर लाख टन धान का यानी पैडी यानी चावल का उत्पादन का रखा गया। दोनों का अलग-अलग सेपरेटली भी पूछ सकता है। चलिए नेक्स्ट सवाल, क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखें। अब 22 अप्रैल 2020 को सोशल मीडिया क्षेत्र की अमेरिकी कंपनी जो फेसबुक है और रिलायंस इंडस्ट्रीज समूह की जो जियो है, जियो टेलीकॉम है, जियो टेलीकॉम में या जियो प्लेटफॉर्म लिमिटेड में कितनी हिस्सेदारी खरीदनी, जो फेसबुक है अभी जियो के कितने परसेंट शेयर्स खरीदने वाला है, इसका करार हुआ है, ये बताना है कितना परसेंट है इसमें। तो सी देखिए 9.99% आपको याद रखना है। तो फेसबुक जो है 9.99% हिस्सेदारी खरीदने के लिए आ, कितने रुपए इस इन्वेस्ट करने वाला है इसमें, ये है तैंतालीस हज़ार पाँच सौ चौहत्तर करोड़ रुपए। चलिए नेक्स्ट सवाल, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सारे आज के। 17 अप्रैल 2020 को भारतीय रिजर्व बैंक के जो गवर्नर है शक्तिकांत दास, इन्होंने कोविड नाइन्टीन की वजह से भारतीय अर्थव्यवस्था को हो रहे नुकसान से बचाने के लिए एक घोषणा की है, जिसके तहत उन्होंने reverse repo reverse repo rate में जो है कितने आधार अंकों की कटौती की है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी। तो इसमें देखिए ऑप्शन बी आपको बहुत ध्यान रखना है, ये option B point two five points की कटौती की है। रेपो रेट में कोई बदलाव नहीं किया है। रेपो रेट है कितनी है, 4.40 है। रिवर्स रेपो रेट में 0.25 की कमी करके रिवर्स रेपो रेट को पहले 4 थी जो कि अब 3.75 हो गई है, इतनी कमी करने के बाद में, ये भी याद रखेंगे। और रिवर्स रेपो रेट होती क्या है? रिवर्स रेपो रेट वो दर होती है जिस पर जो बैंक हैं, बैंक उनकी ओर से आरबीआई में जमा धन जो होता है उस पर ब्याज मिलता है।
यानी आरबीआई के पास बैंकों का जो अदर बैंक्स का आरबीआई के पास जो बैंकों का जमा धन होता है, उस धन पर आरबीआई उन बैंकों को जो ब्याज देता है उसे ही हम रिवर्स रेपो रेट कहते हैं। तो ये अभी कितनी होगी? 3.75 वर्तमान में हो गई है और कटौती कितनी है? 0.25। नेक्स्ट सवाल देखिए, 14 अप्रैल 2020 को अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड के द्वारा वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक अप्रैल 2020 के अनुसार 2020 में भारत की वृद्धि दर कितने प्रतिशत आ, आ, कितने प्रतिशत जो है आकलित की गई है, ठीक है, अनुमान कितना है? तो ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, आ सकता है। देखिए 1.9 परसेंट, इसको याद रखेंगे, 1.9 परसेंट इस 2020 में भारत की वृद्धि दर इतनी रहने का अनुमान है। नेक्स्ट क्वेश्चन और देखिए इसका और लास्ट क्वेश्चन रहेगा आज का। अप्रैल 2020 में विश्व बैंक के अनुसार कोविड नाइन्टीन कोविड नाइन्टीन महामारी से प्रभावित भारत की जो जीडीपी है, भारत की जो जीडीपी है वित्त वर्ष 2020-21 में कितने प्रतिशत रहने का अनुमान है? तो जिन इंस्टीट्यूशंस के अकॉर्डिंग ये रिपोर्ट्स जारी की गई हैं या भारत की ग्रोथ को बताया गया, वो आपको वैसे ही क्वेश्चन पूछा जाएगा, ठीक है। सबके द्वारा अलग-अलग आकलन किए गए हैं, जीडीपी अलग है, भारत की वृद्धि दर अलग है, वो सब आपको याद रखने हैं। इसमें ऑप्शन सी आप चेक करेंगे 1.5 से 2.8 परसेंट तक, ये इसका आंसर होगा सही। तो ये क्वेश्चंस रहेंगे आज के इस टेस्ट सीरीज़ में। नेक्स्ट आज जो हम हिस्ट्री की टेस्ट सीरीज़ करेंगे उसमें हम मध्यकालीन भारत से शुरुआत करेंगे, दिल्ली सल्तनत के क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। वीडियो को प्लीज़ आप लाइक कर दीजिएगा। Thank you so much.